हेलो बच्चो आज हम हिंदी मेधा का पाठ 15 संगती का प्रभाव पढ़ेंगे इस पाठ में पढ़ेंगे कि संगती का हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पढ़ता है चलिए पाठ को पढ़ते हैं एक बारे गुर सवार एक बस्ती से होकर जा रहा था मार्ग में एक चोर का घर पड़ा उसके ब्रामदे में एक तोता पिंजरे में बंद था वह तोता बोलता है पकड़ो इसे इसका सारा माल लूट लो थोड़ा आगे पढ़ने पर उसने देखा कि एक और जोपड़ी है एवं वहाँ भी एक तोता पिंजरे में बंध है वो दूसरा तोता बोलता है आओ बंधू कहीं दूर से चले आ रहे हो ठक गए होंगे थोड़ा विश्राम कर लो गुर्चवार दूसरे तोते के मीठे वचन सुनकर आश्चरे चकित हुआ और वह वही बैठ गया थोड़ी ही देर में जोपडी के अंदर से एक साधू निकले और उसकी कुशल शेम पूछने लगे गुर्चवार ने साधू से सारा व्रतान्त कहा और उनसे दोनों तोतों के भिन वहवार का कारण पूछा साधू के उत्तर देने से पूर्व ही दूसरा तोता बोल पड़ा श्रीमान मैं साधू की वानी सुनता हूँ इसलिए भला बोल रहा हूँ वह तोता चोर डाको की बात सुनता है इसलिए वैसा ही बोलता है वस्तुता नै मैं भला हूँ नै बुरा हूँ सत्य यही है कि अच्छाई और बुराई संगती से ही उपजती है तो बच्चों हमारी संगती जैसी होती है हम भी वैसे ही बनते हैं तो हमें अच्छे लोगों की संगती में रहना चाहिए धन्यवाद